आजे आपने आज सिर्षकनी साथे आओ अपने परिक्षमा स्थीर रहिए अने स्वर्गना राज्ये ने प्राप्त करिए पर्मिश्वर्ना वचननों अभ्यास करवा माटे समय लेवा जही रहा छीए विश्वासना मार्क पर चालता आपने दर्रोज परिक्षानों सामनों करी सके छीए केटलाक लोको परिक्षाने काई नथी मानता अने तेमनी पर बीजयी मिडवे छे जोके एवा लोको छे जे मोटा प्रलोबन मा पड़ी जाई छे प्रलोबन एक एवी प्रक्रिया छे जे आपना विश्वासना जीवन नी साथे त्यां सुधी थाई छे जां सुधी आपने स्वर्गना राज्ये मा नथी पहुचता इटले आओ आपने बाइबलना द्वारा अभ्यास करिये के आपने बधाये परिक्षा मा स्थीर रहवू जोईए अने आग के मात्र आपने परिक्षा थी नथी पसार थता परन्तु विश्वासना बधा पुर्वज पन तेना थी पसार थया हाता तेनों अभ्यास करिने आओ आपने स्वर्गना राज्ये पर क्यारे हार न मानिये आजे साबातनों दिवस चे आ एक खुसीनों दिवस चे खरुने आदिव से आपड़े पर्मिश्वने धन्यवाद आपी सक्के छिए अने स्वर्गमा साबातनी आसिसने संग्रहीत करी शक्के छिए जेना माटे साबातना दिवस नों आनंद समझवो मुस्केल समय होई छे तेना माटे एक उदाहरन आपीस मानिलो के तमें बेंक माँ पईसा जमा करो छो तमें दर अठवड़े पोतना खाता माँ आसानी साथे केहु साबातना दिवस माँ दस लाख नी बचत करी ने जल्दी एक अरब रुपिया नो मालिक थैस दस लाख रुपिया जमा करिये छिए बेंक माँ दर अठवड़े पईसा जमा करवा माटे तमें आवस्तुओनो त्याग करो छो जेनो तमारे वदारे उप्योग करवानी जरूर होई छे जेने तमें खावा इच्छो छो अने मनो रंजन जेनो तमें आनंद लेवा इच्छो छो अने जे प्रमाणेनु जीवन दुनियाना लोको आनंद लेए छे दरेक वक्ते जहरे तमें जमा करो छो तो तमने केउ लागे छे दरेक वक्ते जहरे ती जमा करे छे तो रकम वदे छे केटलाक समय पहला मारी पासे 100 लाख रुपिया हता परन्तु मारी पासे हजू 500 लाख रुपिया छे तमने केउ लाख से जो तमें एक सामान्य लोको नुँ जीवन जीवो छो तो जहरे पन तमें खातामा रकम जुओ छो खुब खुशी नो अनुबव मैसुस करी छू स्वर्ग ना राजिय अने आत्मिक वस्तुओ ना माटे पाण एवुज छे तमारे विचार्वनी जरूर छे के मने आश्चर्य थाई छे के जारे पन हुँ साबातनों दिवस मनाव तो स्वर्गिय राजिय मां केटली आशिष संग्रहित करवामा आव से जिम वदारे आशिसो संग्रहित थाई छे तमे खूब हर्षित अनुभव करशो मने विश्वास नाथी थाई शक्तो के मारा जेऊ कोई स्वर्ग जई शक्ये छे आपनने आ प्रमाणेनी खुशी नी साथे साबातनों दिवस मनाव तो यूए थोड़ी बार मा आपनी महिमा मैं सांदार अने सोभायमान आत्मिक दुनिया स्वर्गीय दुनिया कोई आखे नहीं जोई न कोई काने सांब्लिव आने न तो कोई ना मनमा चड़ी छे खोलवामा आउसे जरे आपने ते महिमाना विषे मा विचारिये छीए तो आपने आजे पन उत्साइट मैसुस करवू जोईए आ कारणे आजे आपने सुती गाता अने प्रचार करता आननदित मैसुस करीये छीए एक बार आपणा विश्वासनु जीवन एक मजबूरी बनी जाई छे तो आ हवे हजू वदार विश्वास नती रहतो तेरे आपणा विश्वासनु जीवन आपनी आसा बनी जाई छे तो आ विश्वासनु साचु जीवन होई सक्के छे जो कोई मजबूर थईने तेने करे छे तो ते जल्दी विश्वास्थी बहार थई जश्चे अने आ प्रमाणेना व्यक्तिना माटे जे आवे छे ते परिक्षा छे सेताने लोकोनी आत्मावनी स्थितीने खुब सारी रिते जाने छे आ कारणे ते गरजनारा सीहनी जेम सोधमा रहे छे अने एक एवी स्थिती बनावे छे जे आ व्यक्तिनी आत्माने छेदे छे इटले पर्मिश्वरे कईयू तमारे परिक्षा मा स्थिर रहुँ जोईए तमारे लालच पर जई मिडवो जोईए पर्मिश्वरे आपने बाईबल मा आ घणी वार बतावियू छे लालच के परिक्षा ना आ वचन प्रमाने व्याख्या करवामा आवी शके छे के ते बदी वस्तु ओना उद्धारना मार्गमा अटकाव बनी शके छे बले ते एक वस्तु हो अथवा एक व्यक्ती अथवा एक स्थिती अथवा एक सामगरी होई स्वर्गना रस्तामा अटकाव करनारी दरेक वस्तु परिक्षा छे तेने सारी रिते समझवा तमारी मदद करवा माटे में त्रोण अलग अलग पद्यत्तियों मां परिक्षाने वर्गीकृत करवा मां आवी छे सामानिय रिते दुनिया मां एक परिक्षानों अर्थ एक कारिय वाही छे जे प्रक्रुती के कोई व्यक्ती के वस्तुनी शम्तानू मुल्यांकन करवामा आवे छे। शिक्षण पगलामा एक परिक्सा आ नियाई करवाना माटे करवामा आवनारी पद्धती छे। के जे कई सिखवडवामा आविू छे, तेने केटलू समझवामा आवे छें। परिक्सा करवामा आवी छे। आ केटलू विश्वास युग्या छे। पर्मिश्वरपर तेमनों विश्वास केटलों इमानदार छे। अबाबतों ने नक्की करवाना माटे जे आपवामा आवीचे ते आपना विश्वासना जीवनमा एक परिक्षा छे. परिक्षा ते छे जे सांचारिक महिमा, सांचारिक प्रसित्ती, सांचारिक धन, सांचारिक सुख, अने आ जीवननी चिंताओनों पीछो करवा आपणने स्वर्गने खोवा दिवामा छे अने परमेश्वनी साथे विश्वास घात करवा दे छे आपनने आरे ते परिक्षामा नहीं पड़ू जुए बाईबल नीजी शिक्षावना प्रमाणे सुरुस्टिनो समाई एटले आदम औने हवाना समयमाज परिक्षा हाती आदम औने हवानी परिक्षा करवामा आवी हाती अने तेवी जिरीते इब्राहिम नी अने तेमाज अयोबनी अने इशुनी पन परिक्षा करवामा आवी हाती 40 वर्सों सुधी जेंगलमा रहवाना दर्म्यान दर्रोज इस्राइलियों ये परिक्षानों सामनों करेव आजे आपना विसाइमा सु एक पड़चायनी दुनियामा रहेनारा इस्राइलियों ने मिसरती निकडिने ख्षान थी कनान देसमा प्रवेस करवाना ख्षान सुधी दर्रोज परिक्षा अने लालचनों सामनों करवो पड़ेव जो आ एक पड़चायों छे तो जो के आपने वास्तविक्तानी दुनियामा विस्वासा जेंगलमा चाली रया छी ये एटले आपना माटे दर्रोज परिक्षा अने प्रलोबन थसे खरूने आब अधी परिक्षा मा स्थिर रयवानों एक मात्र मार्ग छे तेशू छे जो आपने पोतना विस्वासना जीवनमा तेनू सारी रीते पालन करिये तो परिक्षा आपनी पासे क्यारे नथी थाई शक्ती आपने परिक्षा आपनी पासे क्यारे नथी आवी शक्ती बले परिक्षा आवे परन्तु ते लांबा समय सुधी नथी रही शक्ती जो के जहरे आपने पोतना विस्वास खोवी दिये छे तो आपने बवधिक विचारो अने सांसारिक विचारो थी भराई जाए छे अने स्वर्ग नी आपनी बती इच्छा अने पर्मिश्वर पर पोतना विस्वास ने खोवी दिये छे तेरे आपने पर्मिश्वर नी पवित्र सिक्षाओने पोतना पीठ बतावी ने स्वर्ग ने छोड़ी देए औने आनंद ने खोवी देए छे जे आपने पर्मिश्वर पर दरोज प्राप्त करता हाता। एटले हुँ तमने ते मार्ग याद राखवा माटे कहवा इच्छुछू जे पर्मिश्वर आपने परिक्षामा स्थीर रहवा औने लालच पर जै मिडवा माटे सिक्फियो छे। आखा संचार पर आवनार छे तेना थी हुँ पन तने बचावीस। संपोण दुनिया मां रहनारा बधालोकोंने पारखवा मां आवसे। एटले पर्मिश्वरे आपने पहला थी निर्देस आपयो जेती आपने परिक्षा औने लालच ने दूर करी शक्किये छीए। भले आपने विनासनी परिक्षानों सामनों केमन करीए। तो आओ आपने एदन वारीमा लालच पर एक नजर नाकी ने जोहें केटली चतुराई। आपने आ कर्शक रिते लालच आपनी पास से आवे छे। लालाच एटले आकर्षक रिथी आवे छे के तेमा थी दूर थाउ घणू मुस्केल छे एटले आपने नी सहाई थाईने लालाच मा पड़िये छे आवो अपने उत्पती एधिया इत्रन वचन एक पर जेईए हवे यहोवा इश्वर ना बनावेला खेतरना सर्व जानवरो करता सर्प धूर्त हतो सैतान धूर्तता थी लालाच आपे छे अने तेने स्त्री ने कईू चु इश्वरे तमने खरेकर एवो कईू छे के वाडीना दरेक व्रुक्सनु फड तमारे नखाऊ स्त्री ए सर्पने कईू वाडीना ब्रुक्सना फड खावानी अमने रजा चे पर इश्वरे कईू चे वाडीनो वच्चे ना ब्रुक्सना फड ने तमारे खाऊ के अडकू नहीं रखेने तमें मरू अने सर पे स्त्रीने कयू, तम्में नहीं ज मर सो, किमके इश्वर जाने छे के तम्में खासो, तेज दिवसे तम्मर यांको उगडी जसे, ने तम्में इश्वर ना जिवा भलू भुंडू जानना राथ सो. आदम अने हवा, इमांदारी थी परमेश्वर पर भरोसो राखे अने ते परमेश्वर पर विश्वास करता हा, दरोज खुश हाता, परन्तु एक दिवस, सैतान चूपाई ने हवानी पासे आव्यो, शु परमेश्वरे साचेज कहिऊ, तम्में आवाडी ना व्रुक्षनू खाई शक्के छिए, पर परमेश्वरे कहिऊ, भलू बुंडा ना ग्नाननू रुक्स ना फढ़ने न खाता, जे वाडी नी वच्चे छे, आ प्रसंग ने लईने सेताने हवानी परिक्षा करवा लाग्यो, जेना विशाई मां हवाये क्यारे विचारिव नहातू, परमेश् तमने तेमा थी न खावा माटे केम कयू? आ एटले छे केम के परमेश्वर चिन्ची छे, कि जारे तमे तेनू फढ़ खासो त्यारे तमारी आखो खुली जसे, आनने तमे भला बुंडानू ग्नान मेड़वी ने परमेश्वर नी जेम समझदार हसो. परमेश्वरे तमने त न खावा माटे कायू के परमिश्वर नहीं इचता के मनुष्य तेना थी वदारे बुद्धीमान होई तमें आने खावा थी नहीं मरो तेने खाईने जुओ हवा परमिश्वर नी साथे वितावेला सुखद ख्षणोंने भुलीने सेतानना सब्दो थी हलावामा आवी आ बिल्कुल पाण ध्यान केंद्री नथी करी शक्ती हती परंतु मात्र तेना विशै माच विचारती रहे बद्धा लोको आ प्रमाने परिक्सा आवे छे जरे तेने आ प्रमाने ना विचारनी साथे बला औने बुंडाना ग्नानना व्रुक्स ने जोईव तो ते अलग देखावा लाग्यो ते हावे एक एवू फळ नहतु जेने तेने खाव न जोईए तेखावाम माटे सारू अने जोवाम सुंदर अने ग्नान अपवामा इच्छा जोग पन देखाए। आना थी पहला ते तेनी पासे जवा पन इचती नहाती परंतु ते विचारवा लागी के तेनी पासे जवत योग्या छे। सेताने तेना विचारने संपोण रिते बदली नाक्यो आ रिते मानव जातीनु प्रत्थम पाप सरू थव। आ प्रवाणे बदी मानव जाती ये पाप वार्षामा मड़िव। अनि आ एक मोटु दुरभाग्यानु काराण छे। बद्धा लोको आ परिक्सा छे। जरे आपने परिक्सा आप्वामा आवे छे तो आपने वीचारिया छिए के आ आपने एटली खुस करी देशे अने जो आपने परिक्सा करनानी वात मानिये आ खुब सारू हसे। पर्मिश्वरे निश्चीत रूप्ती कईू ज्यारे तमे तेमा थी खासो तो मरी जसो। जो के परिक्सा है हवानी पर्मिश्वरना वचंती बीजी वातोंने सांबडवादी दी अने तेने एउ लाग्यू के आ तेने हजु वदारे खुशी आपनार छे। आरी ते परिक्सानू आदम औने हवाए अनुबव कर्यो हतो। तेवने अंतमा भला औने भुंडाना ग्नान ना व्रुक्षमा थी खादू बीजा सब्दों मा ते परिक्सामा पड़ी गया। जो तमे तेनी सर्खामनी साडामा थनारी परिक्साती करो छो तो आ परिक्सामा निस्पड थवा जेऊ छे। आदम ने हवा भला औने भुंडाना ग्नान ना व्रुक्षनिक हावा थी एटले पर्मेश्वर नी विरुद्ध उभा रेवनु कारिय करवा थी परिक्सामा पड़ी जाए। तियो पर्मेश्वर थी भीवा लागया तिमने लाग्यू के ते पर्मेश्वर थी दूर थएला छे। जेरे पर्मेश्वरे तिमने बुलावया आदम हवा तिमने छुपवानू सरू करी दिदू। ते प्रथम ते पर्मेश्वर ना कहवा पर आ कहता है के हुँ अहीं छुँ, खुशी मैसुस करता हाता, आने पर्मेश्वर नी तरप दोड़ी जता हाता, परन्तु हवे ते पर्मेश्वर थी बीता तिमने जोवा नहीं इचता हाता, ति उपोताना मनमा जानता हाता के तिमने कई खोटू करियू छे। बदा लोको परिक्सा आरीते आवे छे। आ आत्माउने नस्ट करी दे छे। अने आपणने स्वर्गना राज्ये माँ पहुचवा माँ निस्पर थवानू कारण बनावे छे। सु सेतान विना कोई कारण गरत से। शेतान केम गरजे छे। ते एक वदू आत्माने नस्ट करवा माटे चारे तरफ थी गरजे छे। खरूने। ते कोईने फाढ़ी खावा माटे गरजी रहो छे। सेतान तेने सेनाती फाढ़ी खाई छे। तेमने परिक्षा आपcrowdीने फाड़ी खाई छे। माटे तमे आ प्रमाणे प्रात्था करो, ओ आकास्माना अमारा पीता, तमारु नाम पवित्र मनाओ, तमारु राज्य आओ जेम आकास्मा तेम प्रुथ्वी पर तमारी छा पूरी थाओ, दिवसनी अमारी रोटली आज अमने आपो, अने जेम अमे अमारा रूनियोंने माफ क केम सिखवाडी? आपने आ याद राखू जो ये अमने परिक्षण मा न लाओ. दरेक वकद जयरे आपने जागी उठिये छिये तो परिक्षा थाई छे, दरेक वकद जयरे आपने कहीं करिये छिये तो परिक्षा थाई छे, अने दरेक वक्ते लोको एक्टा थाई छे, तो पर प्रज्तो रहे छे औने आपने लल्चावा माटे अनुकुल परिस्तिती बने छे। शेतान आपने पर्मिश्वने धोको आपवा माटे लल्चावे छे औने आपने सत्यनों त्याग करीने लल्चावे छे। अने आपने स्वर्गने छोडी देवा माटे लल्चावे छे। विश्वास्थी बदा संत परिक्षामा स्थी रहवाना प्रहत्न करे छे एटले परिक्षा तेलोकोना माटे हवे वदू परिक्षा नाथी जे तेनी पर जई पामे छे। जहरे तमें आबधा कामोंने करवामा आनन्दीत थहिये छे तो तेनों आर्त छे के तमें एक सार इस्थिति मा छो एक उपदेस मात्र एक उपदेस नहीं हो वो जोई है। जो के आप परमिश्वना वचनोंने सिख्वानों समई छे तो भले आपने पहला थी जानिये छे पर त तेने मनमा राखवू जोईए, परन्तु जयरे आपने आ वीचार ता व्याथित मैसुस करिये छीए, कि उपदेश आटलो लाम वो केम छे? मैं गई वक्ते ते उपदेश ने पहला थी जी सामड़े होतो, मने एकज बस्तु ने बेवार जो पसंद न थी, जो तमे एउँ वीचारी रहा छो तो, तमारे वीचार वू जो ये, के हूँ सैतान नो एक निशान थाई शकू छो, जे गरजनारा सीना जेम सोधमा रहे छे, आ परिक्षमा पड़ी ने मुड़ पाप करियू, मानव जातीनु मुड़ पाप परिक्षा ती पराजित्थाई ने परिणाम स्वरुप थव हतु, जे रहा विचारिय छे तो आपणे संपून रिते समझी शक्ये छिए, कि परिक्षा आपणा विश्वास्ता जीवन मा केटल परिक्षा आपणने सांचारिक महिमा प्रसिद्धी, धन, आनंद ने पापनी साथे लल्चावी ने स्वर्ग त्याग करवा मा परमिश्वन ने धोको अपवा मा माघदशन करे छे, एटले जो तमें विचारी राया छिए, मारी आतमात ते सिती मा वधारे पड़ी रही छे मने आखुसी मैसूस थती न थी के हूँ स्वर्ग जई शकू छू, तो तमारे आ समझवू जोईए के हूँ ते लोकों मा थी एक थाई शकू छू, जेने सेताने गरजनारा सीनी जेम भाड़ी खावाना माटे सोधी रहो छे, आपने आन नई भुलवू जोईए, पजी इश साथी के वी रिते पीडित थायो, आउ आपने आपर एक नजर नाकिये मातिये देई चार माँ छे, आउ आपने अधियाई चार वचन एक जुईए, त्यार पजी इशुनू परिक्षण सेतान्ती थाय, ए माटे आतमा तेमने रानमाल नहीं गयो, अने 40 राद दीवस सुधी उपवास करया पाची तेमने भूख लागी, तेओ ए 40 दीवस अने राद उपवास करया, जो आपने फक्त त्रोन दीवस उपवास करिये छीए, तो पन आपने आटलू कमजोर महसुस करिये छी, परन्तु तेमने 40 दीवस उपवास करयो, आपने समझी सके छीए के तेमनू दर्द केटलू वधारे रयू हसे, वचंत्राण अने परिक्षन करना रे, तेमनी पासे आवीने कईू, जो तु परमेश्वर्न पूत्रा छे, तो आपात्थर ने कहे के तेओ रोटली थाई जाए, पन तेमने उत्तर दीदो एम लखेलू छे के, मानसे कली रोटली थी नही पाण, दर्एक सब्द, जे इश्वर्ना मौमा थी निकड़े छे तेथी जीव से, तो ते कही रयो हतो, तमें हजू खूब भूख्या छो, के नहीं, तो तमें आप अत्थरोंने रोटली बनावीने, तेमने केम नथी खाता, पछी इश्वर्ना मौत्य आवनारा दर्एक व जीववूज, जीववू साची रीत छे, न मात्र तेमने परिक्षा पर जय प्राप्त करी, परन्तु तेमने सेतान ने सिखावड़ू, एटले सेतान, जान तो ना हातों के शू करू, सेताने तेने बीजी परिक्षा आपी, आव आपणे वचन पाँच चुईए, त्यारे स सेतान तेमने पवित्रनगर मा लें जाई छे, ने मंदिर ना बुरज पर तेमने बैसाडे छे, आने तेमने कहे छे, जो तु इश्वर नो दिक्रो छे, तो पोताने नीचे पाडी नाक, केमके एम लखेलू छे के ते पोताना दूतोंने तारा संबंधी आग ना कर से, आने तेहो तने पोताना हाथो पर धरीले से, रखे ने तारो पक पत्थर साथे अफड़ाए, इश्वर तेने कहीं एम पन लखेलू छे के प्रभू तारा इश्वर नू परिक्षन तू न कर, परमेश्वर परिक्षानी वस्तू न थी, शु परमेश्वर ते करी सक्ये छे के परिंश्वाण नहीं करवी जोइ, पर्मेश्वाण नी परिक्षा करनारा बधा लोको नू दुरभागयपूण परिणाम हतू। तेमने देखाले छे, अने तेमने काये छे, जो तु पगे पड़ीने मारू भजन करे तो अबादा हुँ तने आपीस. सिद्धा सब्दो मा कहिए ते इशुने तेमनी आत्मा वेच्वाना माटे कई रायो हतो. जरे सेताने तेने बद्धुच, आपवानो सोधो करीने तेनी आत्माने वेच्वाना माटे कई तो इशु तेनी पर हसे. इशु ए एवु केम कर्यू? एवु एटले कर्यू? हतु केम के सेताननो निणे खुबज दया निये हतो. ब्रह्मान माँ आप्रुथवी पर आवी ने अने मुल्य परमेश्वर कोई बीजी वस्तू करता सारी रिते जाने छे. आप्रुथवी केटले निरर्थक छे? ते डोल माँ पाने नी मात्र एक टीपा जेवी छे. परंतु सेतान इशू थी एवी वाद करी रहो हतो के जो ते देंडवत करे तो ते तेने कईक महान वस्तू करवा जाई रहो छे. शू थसे? जो हूँ तमने कईक मुस्केल वस्तू मांगी और कह्यू जो तमे तेने करो छो तो हूँ तमने एक केंड़ी आपीस. तमें शू कर सो, तमें कहे शो, मने ते नहीं जोईए, ते एवी वात हाती वचन दस मां इसू येसू कहिऊ तेरे इसू तेने कहे छे, बक्वास बंद कर अरे सेतान, आगो जा किमके लखेलू छे के प्रभू, तारा परमिश्वन नू भजन कर ने तिमनी एकलानीच, सेवा कर तेरे सेतान तिमने मुक्की ने जाई छे, अने जुओ, दूतो ये तिमनी पास से आवी ने तिमनी सेवा करी बदा लोको, जरे आपने विश्वास ना जेंगल मा चाली रहा छी है तो एवी कोई परिक्साओ दर्रोज, आवी शके छे गणी वस्तुओना द्वरा सेतान प्रयत्न करे छे, कि आपने स्वर्ग पर हार मानिये औने उद्धार नों त्याग करे इटले इश्वे माथी अधियाई तेविसमा कायू, उसास्त्रियों तथा फरोश्यों, ढोंगियों तमने अपसोस छे तमे मनुष्योंना माटे स्वर्गना राजियनों द्वार बंद करो छो, तो पोते तेमा प्रवेस करो छो, अने नतो तेमा प्रवेस करना रावने प्रवेस करवा दो छो आप्रुथ्वी पर तेमना जेवा घणा बता लोको छे, क्यारेक, क्यारेक, कोई व्यक्ती, किस्तीती, सामगरी आपणों अठकाव करनारी होई शके छे हज्जारों अस्तुओ छे, जे आपनने स्वर्गमा जवाना मार्ग पर रोके छे एटले, आपने आवाद पर संपुण ध्यान आपवु जोईए, क्यारे इश्वनी परिक्षा करवामा आभी हती, त्यारे तेमने कई रीते तेनी पर जई प्राप्त कर्यों जो आपने मात्रा ते प्रमाणे नू अनुसरन करिये, जे तिमने आपने सिख्वाडियू, तो आपने बदी परिक्षा थी जीती शक्ये छिए जरे सेताने इश्वनी परिक्षा करी, तो इश्वे तेने जे पहली सिख्षा आपी ते आहादी, कि सारीरिक भोजन पोतेज एटलू महत्वपूण न थी, परन्तु आके परमेश्वना बचन नू भोजन वदारे बहु मुल्ले छे बीजू, इश्वे तेने सिख्वाड़ियू के परमेश्वर क्यारे पन परिक्षा नी वस्तू न थोवी जोईए त्रीजू, इश्वे तेने सिख्वाड़ियू के मात्र परमेश्वर नी उपास्ता करवी जोईए अने बीजा कोई नी उपासना नहीं करवी जुए सेतान इच्छतो हतो के तेनी उपासना करवामा आवे आपना माटे पन विश्वासना मार्क पर चालता जो आपने आ विश्चारीने सब्योती सेवा मिडवा इछिये छे अलबत हुँ एक पादरी छुँ, हुँ एक एल्डर छुँ, हुँ एक सिर्षक धारक छुँ त्यारे आपनी आत्माओ सारी स्थितिमाना थी आपने एक बीजानू सन्मान करवानी जरूर छे जो तमे विचारी राया छो, हुँ कईक प्राप्त करवा इच्छु छु तो तमारे आ समझवु जो एक तमे एक सारी स्थितिमाना थी अन्ने तमने परमेश्वन थी प्रातना करवानी जरूर छे सेताने इशु थी पोतानी उपासना करवा कायू आपने मात्रा कोनी उपासना करवी जो ए शिक्षा मात्रा परमेश्वनी उपासना करवी ए परमेश्वनी सिक्षा छे तु प्रभू पो तना परमेश्वनने प्रणाम कर अने मात्रा तेनी उपासना कर इश्वे सेतान ने आ समझवा दिदू के आपड़े मात्रा परमेश्वननी उपासना करवी जोई अनि लख्यू छे तेरे सेतान तेनी पासे थी चाले गयो अनि जुओ स्वर्ग दुद आवी ने तेनी सेवा करवाला गया सेतान ना बदा प्रलोबनों पर विजेई मेडवा पछी इशुए प्रचार करवनों सरु करियो बाइबल काई छे के परिक्षा नो समय अखे दुनिया ना बद्धा लोको पर आवसे एटले आ बद्धा पर आवसे अपने आ जोव जोई एक के इशुए केवा प्रकारनी परिक्षा पर विजेई मेडवा अने तेमना उदाहरन नू पालन करवू जोई आव अपने अयूब अध्याई एक पर एक नजर नाके अयूब महान विश्वास नो व्यक्ती हतो कोईक तो लोको पुछी सके छे तेनी पासे महान विश्वास हतो तो ते परिक्षा थी केम पसार था जरे अयूब नो विश्वास सारो हतो तो सेताने तेना विश्वास्थी इडशाथ हती हती अने तेने तेनी परिक्षा लिदी अयू वद्याई एक वचन एक वाँचिये उस देश मां एक मानस हतो तेनु नाम अयू भातू ते निर्दोष तथा प्रमानिक हतो तेमज इश्वर भक्त तथा भुंडाई थी दूर रहनारो हतो तेने साथ पुत्रों तथा त्रण पुत्रियों हता वड़ी साथ हजार घईटा, त्रण हजार उंट, पांसो जोड बढ़ज, पांसो घधेडियो अने पुसकड राच रचिलू अने तेनी संपती हती तेथी एपुर्वना लोको मा सवती मोटो पुरुष मनातो हतु तेना पुत्रों मना दरेक पुताने गेर मिजबानी आप्तो अने पुतानी 3 बेनोने पण पोतानी साथे खावा पिवा माटे आमंत्राण आपता अईउबे एक अनुकराणी एम क्रिस्सतीनु चौथी आदर्स जीवन चिवoral तेना बाळकोई पोताना संतानो ना करतवयोने पूरा करया माता पिता ये पोताना बाळकोने कुब प्रेम आपयो माटे दहनार पण करतो ते कैतो कजाच मारा पुत्रों ये पाप करीने पोतना रदे मा इश्वन नो इनकार करयो होई अयूब ए प्रमाने हम्मेशा करतो हातो वचंचा एक दिवस इश्वर दूतो यहोवानी आगण हाजर थाया अने तेमनी साथे सेतान पण आव्यो यहोवा सेतानने पूछू सुते मारा सेवक अयूब ने लक्समा लिदो छे प्रुथ्वी उपर तेना जिवो निर्दोस तथा प्रमानिक इश्वर भक्त तथा दुष्टता थी दूर रहना वीजो कोई पूरुष ना थी तेरे सेताने यहोवाने उत्तर आपयो सु अयूब काराण वगर इश्वर नी भक्ति करे छे कोई तो कारण हसे आयूब तमारी पर विश्वास करे छे परमिश्वर केमके तमे तेनू घणू धन अने तेना घर ना माटे घणी बदी आसिसो आपी छे जो तमे तेना परिवार ने कईक कस्ट आपो छो तो तेतर तमने दोको आप से सेत ताने परमिश्वर ने आसूचन करियू वचन दास शु तमे तेना घर नू तथा तेना सर्वर नू चारे तरफ रक्षन करता नथी तमे तेने तेना काम धन्दामा आसिरवाद आपयो छे जेती देसमा तेनी संपति वधी गई छे पट तमारो हात लंबावी ने तेना पड़े चड़ी ने तमारो इंकार कर से तेरे परमिश्वर कयू मारोदास अयूब एव क्यारे नहीं करे आओ अपने वचन बार मा चालू रहे यहोवाई सेतान ने कयू जो तेनू सर्वस्व हूं तारा हात मा सौंपो छूप पंड तेना पंड पर तारो हात नाक तो नहीं परमिश्वर कयू मारोदास अयूब एव नहीं करे जो तू तेना विश्वास ने नथी मानी सकतो तो तू तेना साथे जे इच्छे तेकरी शके छे परन्तू फक्त तेना सरीर पर हात न लगाउतो वचन चवद एक संदेसियाए आभी ने अयूब ने कहीू बढ़दो जोत्रेला हाता अने गदेला तेओनी नजीक चरता हाता इटला मां सबाईम लोको हुमलो करीने ती बदाने लई गया तेओ एचाकरोंने तरवार्तिक आपी ना ख्या छे अने फक्त हूँ एकलो जितमने खबर आपवाने बची गयो छू ते हजी तो कहतो हतो इटला मां सपति खोवी ना खे आबाबाते एक ना पची एक अयूब नी पासे रिपोर्ट करवा मां आवया हाता वचन सत्तर ते हजी ते कहतो हतो इटला मां विजाए आवी ने कायू कास्तियोंनी त्रान तोडियो उटो पर हुमलो करीने तेओने लई गया छे वड़ी चाकरोंने त पिजाए आवी ने कायू तमारा पुत्रों तथा तमारी पुत्रियों तेमना वड़ा भाईना घरमा खाता तथा द्राक्षारस पीता हाता ते वकते अरणिया माथी भारे वावाजुडू आवियू तेनो धकको घरना चारे खुणाने लाग गया थी तेनी अंदर ना जु अयूबे उटीने पोताने जामो फाडीने माथू मुंडावियों और भूमी पर पड़ीने स्तूती करता कायू मारी माना उदर माथी हूँ नगना आवयो हतो और नगना पाचो जेईश। तो ते कही रहो छे के खाली हाते आवयो छे और खाली हात जसे करूने यहोवाय नामने धन्या हो ए बदा मा अयूबे पाप करियू नहीं अने इश्वर ने दो सापयो नहीं बदा लोको जो तमारो परिवार अनपेक्षित रूप्थी आप्रामाणे नी स्थीतीनों सामनों करे तो तमेशू विचार सो हो परमेश्वर पर विश्वास करू छू तो मारो परिवार नी साथे एउकेम ठई animals के मैदान मा तेना गेटा मारी नखवां मााव्या अने गेटानी संब्ढ़ करी रहला बधा सेवक मार्या गया अनि तेनी बदी संतान मरी गई अनि तेने पोतानी बदी संपतिक होवी दिदी तो पण अयूबे कईू ज्यारे हूँ पोतानी माना सरीर थी पैदा थायो हतो त्यारे हूँ खाली हाथ पैदा थायो हतो एटले सु आ स्वाबाविक नथी के हुँ खाली हाथ चाल्यो जाऊं। यहोवाय आपियोंने यहोवाय लीदू। यहोवानू नाम धन्ये छे। अने आलखेलू छे के आ बद्धी बाबतों मां पन अयूबे न तो पाप कर्यू अने न प्रमेश्वर पर मुर्खता थी दोस लगाविय। जारे तेनी संतान एक साते हाती त्यारे घाट पडवा थी ते बदानी मृत्यू थाई गई अने तेने पोतानी बधी संपती खोवी दीदी अने तेना बदा सेवक पण मारे गया। शु तमने लागे चे के तमे आ सिती मा एउँ कई शको छो। जारे पण हुँ अयूबनी पुस्तक माँचू छू तो मने लागे चे के ते एटला अधबूत छे के ते आ संचान ना व्यक्तिनी जेम प्रतित नथी थातू। पर्मिश्वर तेने बाइबल मा केम लख्यू छे। पर्मिश्वर बतावे छे के तेमने जे कई पन लख्यू अतू तेमने मने आवचेन आपया जेती आपने पान आप्रमाणे नो विश्वास राकी सक्के खरूने आपने अध्याई बे जोईए। एक दिवसे इश्वर दुतो फरी थी यहोवानी आजुर मां हाजर थया। तेवनी साथे सेतान पन आवी ने यहोवाणी आगण हाजर थव। यहोवाई सेतान ने पूछि तुँ क्या जी आबयो। तेरे सेताने यहोवाने उत्तर आपयो प्रुथ्वी पर आम तेम सर्वत्र फरी ने हुँ आवयो छू यहोवाई सेताने पूछू शू ते मारा सेवक अयूबने लक्समा लिदो छे प्रुथ्वी पर तेना जेवो संपूण प्रामानिक इश्वर्भक्त तथा दुष्टता थी दूर रहनार बीजो कोई पूरुष नती जो के तेने विनाकारण पायमाल करवाने तेमने उसकेर्यों हतो तो पण हाजू शुदी ते पोताना प्रामानिक पणा एटले पोताना विश्वास ने द्रडता थी वडगी रहो छे शेताने यहोँआने उत्तर आपियो चामडी ने बदले चामडी हाँ मानस पोताना जीवने बदले तो पोतानू सर्वस्व आपे पर तमारो हाथ लंबावीने तेना हाडकाने तता तेना मासने सपर्स करो एटले ते तमारे मोडे चड़ीने तमने साप आपसे शेताने कायो तेने परमिश्वने महीमा आपी औने तेमनी प्रसंसा करी केम के आ तेनी साथे नहीं है, परन्तु तेनी आसपास ना लोकों नी साथे थयू, तेनी संतान मरी गए और तेमनी संपती खोवी नाकी छे। जो तमें तेना सरीर पर हुम्लो करो, तो आ एक अलग कहानी थसे। सेताने बिजी वगत परमिश्वर पर दाव लगाव्यों। वचन छा, यहोवाय सेतानने कायू, जो तेतारा हातमा छे, फक्त तेनों जीव बचावजे। परमिश्वरे कायू, तमें जे करवा इच्छो छो तेना थी करो, बस तेमना जीवने नुक्षान ना पहुचाळो, अयूब ते नहीं करे, ते तमें कई रया छो, परमिश्वर तेनी पर द्रडता थी भरोसो करो, वचन साथ, पाचि यहोवानी हजुर मा ती निकडिने सेत परमिश्वर ने अयूब ना सरीर मा तेना पग ना तडिया थी, तेना माथानी तालकी सुधी, गुम्णानू दुख दायक दर्द उत्पन कर्यू, ते थी ते पोतना सरीर ने ठिक्रिती खंजवळवा माटे राखमा बेठो, तेरे तेनी पत्निये तेने कईू, तमे तमारा प्रमानिक पणाने द्रडता थी वडगी रया छो, इश्वर ने सापापों ने मरी जाओ, तेनी पत्निये कईू, शुद तमे हजुपन परमिश्वर पर विश्वास राखो छो, परमिश्वर नी निंदा कर, अने भले मरी जा तो मरी जा, वचन दास, पर तेने तेने उत्तर आपयो, कोई एक अधर्मिश्वर नी जेम तु बोले छे, शुद अपणे इश्वर ना हाथ थी सुखत स्विकारिये, अने दूख न स्विकारिये, इस सर्वामा अयूबे पोतना मौती पाप न कर्यू, बदा लोको, शुद तमने लागे छे, कि तमे आ काई कर्वामा आवे छे, अयूबनी पुस्तक मांचू, अखरेकर मां अध्भूत हातू, ते एक एविस सिती मां आतो, ज्या तेनू शरीर, पग ना तालवा थी लईने माथानी चोटी शुदी मोटा-मोटा गुमडाती पिडित हातो, अने तेने पोताने खंजवडवा मांटे एक ठिक्रू लेवू पड़े, जो के तेने फरीती कईू, परमीश्वरे आपनने गणी बदी आसिसो आपी छे, तो जरूर थी, आपने कहीं कलेश्पन प्राप्त करी शक्ये छिए, आओ आपने भचंदस फरीती वांचिए, तेने तेहोंने कईू, तू एक मुर्ख स्त्री जे वी वाद करे छे, शो आपने जे परमीश्वन ना हाथ थी सूक लेए छिए, दुख न लेए, शो आपने परमीश्वर थी मात्र सारी वातोंने स्विकार करवी जोईए, आपने कलेश्पन प्राप्त करी शक्ये छिए, तेनो अर्थ आना थी के ते नरक माँ जयी रयो छ आ बदी वातों मां पन अयूबे पोताना मौत ही कोई पाप न कर्यू। आ अयूबनी स्थिती हती अंत मां तेने बदी परिक्षा पर जई मेडव्यों। अन्य अयूबनी पुस्तक ना छिल्ला पुष्ट पर आपने जोई शक्ये छिये के केवी रिते परमीष्वरे तेने तेना पझीना जीवन मां वदारे सुंदर बाढको आपिया अन्य ते आपने तेने पहला नी सर्खामणी मां बे घणूँ आपिए हतु। जो आपणे आस्तिती मां होई ये, तो शु आपणे अयूबनी जेम पोता ने परमेश्वनी सामे प्रस्तूत करी शक्ये छिये, जे रिते अयूब है कर्यू हतु। आ कारण परमिश्वरे अयूब पर एटलो भरोसो करयो अने अयूबना विश्वास ना जीवन थी प्रशन्न हाता अपने अबाती परिक्षावों मा स्थीर रेवा अने स्वर्गना राज्यमा जवाना माटे विश्वास राखो जोईए। बले तेने कोईपन प्रकारनू दर्द, पीडा, तकलिफ अने कटनाए केम न थाई होई। पर्मिश्वर नी प्रसंचा करे अने पर्मिश्वर्ने मात्र महिमा आपी। जरे पर्मिश्वर मने सारी वस्थू आपसे तो हूँ तेने स्विकार करी छुछ। हुँ परमिष्वर नी तरफ दी जे कई पं आवे छे तेना माटे आभारी छुौ। जैरे पर्मिश्वर आपने कई सारू आपे छे तो आपने कई ये छीए वाँ पर्मिश्वर नो धन्यवाद पाची केटलाक दिवसोर ना पाची आपने धन्यवाद आपवो भुली जैये छीए अने ज्यारे थोड़ू कई अयोग्य होई छे तो आपने फरियाद करिये छे मनुशेनू रदै आ प्रकार्णू छे जोके इशु अने अयोग नी सिक्षाओना ध्वारा आपने एकवार फरीती विचारवानों सम्मई लेवो जोईे के साच्या प्रकार्णू विश्वास पर्मावुचू दे तमे कालजी राकी ने पाड़ो के तमे जीवता रहो ने वृद्धी पामो ने जे देस आपवानी यहोवाए तमारा पित्तुरों नी आगर प्रतिग्रा करी तेमा जैने तेनू वतन पामो अने तने नमावाने तथा तेनी आगनाओ पाडवानी तारी इच्छा, छेके नहीं, ते जानवा माटे के ते तने नम्बर बनावे, तारु पार्कू करवाने यहोवा तरा इश्वरे आ चाड़ीस वर्शुधी, जे पर्मेश्वरे लोकों ने तपासवा माटे जे कननान देस माँ प्रवेस करवा माटे योग्ये छे, तेमने 40 वर्श परिणाम स्वरू तेमने 6 लाग पूरुसो माथी मात्र बे लोकोने जोया। तेमाती मात्र बे लोकोनी पासे कनान माँ प्रवेस करवा माटे घणों वधारे विश्वास हातो। परमेश्वरे तेने तेना विश्वाई माँ सू करवा माटे कयू के तेमने 40 वर्सो सुधी जंगलना मार्ग मा तेमने चलाव्या। परमेश्वरे तेमने ते याद राखवा माटे कयू। शारिरिक इज्राइलियो ना उदाहरन द्वारा भले विश्वासना जेंगलमा चालता समय आपनी कोईपण प्रकारनी परिक्षा थाए आपने हम्मेशा वाचन पर ध्यान आपवामा सक्षम हो उजुई जेती आपने वचन मा आपना जीवन ने खुशी औने आनंदना रूप मा मानी चक्के अने तने नमावाने तथा तेनी आगनाओ पाडवानी तारी इच्छा छे के नहीं ते जानवा माटे तारू पार्खु करवाने यहोवा तारा इश्वरे आ चालिस वर्सुदी जे आखा रस्ते तने चलावेओ छे अने तेमने तने नमावेओ ने तने भूख्यो रहवा दिदो ने तु नोतो जानतो तेमज तारा पित्रुए पण नोतो जान्यू एवा मनना थी तने पोश्यो तारा मनमा सुसुछे अने के तु तेनी आगनाओनु पालन करिश्के नहीं ए माटे के ते तने जनावेके मानस फक्त रोटली थी जीवतु नथी पण यहोवाना मुखमादी निकडता प्रतिक वचंती मानस जीवे छे ए माटे के ते तने जणावे के मानस फक्त रोटलिथी जीवतू नथी, पान यहोवाना मुखमाधी निकडता प्रत्यक वचन थी मानस जीवे छे आ 40 वर्स माँ तारा वस्त्र जुना न थया, तेमाज वस्त्र 40 वर्स सुधी, ते पैरी शक्या आ पर्मेश्वनी सक्ति आने पर्मेश्वनी संबाड चे खरूने, आ 40 वर्सो परियांत तारा अंग परना तारा वस्त्र जीण थई गया नहीं, तेम तारा पग सुझी गया नहीं अने तारे एम समझवूके जेम मानस वो ताना दिकराने सिक्सा करे छे, तेम यहोवा तारा इश्वर्त ने सिक्सा करे छे तथा दाड़ामोना देसमा जैततेल तथा मधना देसमा जा तु धराईने अन्न खासे ने तने कसानी खोट पड़से नहीं एवा देसमा जेना पत्थर लोडाना छे ने जेना डुंगरों माथी तु पित्तड खोदी काडी सके एवा देसमा लई जाई छे अने तु खाईने त्रूप्त थासे ने जे उत्तम देस यहोवा तारा इश्वरे तने आपयो छे तेने लिदे तु तेमनी स्थूती करसे आ सुन्दर देस अनंत स्वर्गना राज्यने दर्शावे छे खरूने बर्मेश्वरे आपणने आपना अनंत स्वर्गिय घरमा पाचा जवानी मंजूरी आपी छे तेमनी आसपासना लोको थी क्यारेक क्यारेक तमारा मित्रो थी क्यारेक क्यारेक तमारा मातापिता पत्नियों पतियों के तमारा भाळको थी तमने घणा प्रकारनी परिक्षाओ अने कस्ट थाई शके छे। जो के जो आपने पोताना मित्रों, परिचितों, संबंधियों, परिवारना सब्वियों, सहकर्मियों अने पोतानी आसपासना बदालोकोंने बचावा जोईए। तो आपने हम्मिशा पर्मिश्वना वचनना प्रमाणे जीवू जोईए, खरूने, जो आपने पर्मिश्वना वचनना प्रमाणे जीविये छीए, तो शुँ आपने पर्मिश्वरे आपनने हम्मिशा अंदर आवता समय अने बहार जता समय आसिस आपवानों वाईदों नही करो छे परमिश्वरे आपन कयू के 40 वर्ष सुधी जंगल मा थनारी बदी स्थितियों ने परमिश्वरे बनावी हाती 40 वर्ष सुधी जंगल मा हर पड़े एक परिक्षा हाती त्यारे तेनो अर्थ छे कि आपना विश्वासना जेंगल मा पन हर पड़े एक परिक्षा छे आपने आ परिक्षा ओमा पोतानू ध्यान नहीं खोवु जोई परमेश्वरे आपनने आपनी पासे जे छे तेना विशे मासू करवा माटे कईू अथू परमेश्वरे कह उवा तू जे कहीं तारी पासे चे अक्षे तेने पकड़ी राक तेने कोई तारो मूगत नअ छिनवीले आयुबनी परिक्षा एटले नहीं करवा मा आवी हती के तेनो विश्वास खोटो हतो क्यारेक जेनी पासे सारो विश्वास होई छे तेनी परिक्षा करवामां आवी चके चे अणे क्यारे-क्यारेक सितान ती लोकोने फाडी खावामाटे गर्जी शके चे जणी पासे कमजुर विश्वास छे जो के आ भविश्यमणे करवामां आवी चेके दुनियाना बधा लोकों पर परिक्षाओनों समय आविजसे। आओ, आपने बधा परमिश्वरे, आपने अंत सुधी पीता आने माताना वचन मां स्वर्ग सुधी लई जवा माटे मांगे। हूँ, तेना द्वारा आजना उपदेशने समाप्त करवाई चुचु, तमारों खुब-खुब धन्यवाद।